आज हम बात करने वाले हैं IEX की। लास्ट एनालिसिस में हमने कहा था कि 124.7 के नीचे प्राइस एक बार जाएगा और यहीं पे आपको एक अपमूव की पॉसिबिलिटी आ सकती है और यहीं पे आपको बाई देखना चाहिए। अब आप करंट चार्ट देखते हैं तो यहाँ पे सीधा इस पॉइंट के नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं कल एक एकदम के लिए प्राइस आई थी और यहाँ से फिर से एक अपमूव आ गया। तो हमारी एनालिसिस फिर से सही निकली है। तो ये रीजन मैंने आपको पहले भी दिखाया था, यहाँ पे जब भी एक ब्रेकआउट आता है वो ब्रेकआउट रिवर्स हो जाता है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एक ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट आया वो भी रिवर्स हो गया। यहाँ पे फिर से एक सपोर्ट जो नॉर्मल टेक्निकल कहता है ये सपोर्ट टूटा लेकिन फिर से एक रिवर्सल आ गया। तो ये IEX में आप देख सकते हैं कंटिन्यूसली ऐसा हो रहा है। और ऐसा रीजन क्यों होता है? क्योंकि ये ओवरऑल करेक्ट करेक्शन में है और जब भी स्टॉक करेक्शन में होता है तो वहां पे ही फेल्ड ब्रेकआउट्स रेगुलरली आते हैं। बट एक टाइम ऐसा भी आने वाला है इसमें जब ये एक बहुत बड़ा अपमूव दे दे और उसमें काफी लोग सोचेंगे ये फेल्ड ब्रेकआउट होगा, लेकिन वो वन वे मूव अप चला जाएगा। तो आइए बात करते हैं ये कैसे होगा और इसमें इसके लिए पहले क्या आपको देखना है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। आगे बढ़ने से पहले अगर आप ये वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं और आपको ये एनालिसिस हेल्पफुल लग रही है तो आप वीडियो को लाइक करिए। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करिए, क्योंकि इससे हमें भी मोटिवेशन मिलती है, हम और भी एनालिसिस आपके साथ शेयर करते रहिए। तो ओवरऑल अब हम देख सकते हैं क्या हुआ यहाँ पे। यहाँ पे एक आपको एक अपमूव मिला था, उसके बाद हमने ये पहले वीडियो बनाया था कि हम करेक्शन एक्सपेक्ट कर रहे हैं और यहाँ से आप देख सकते हैं कि अच्छा करेक्शन आ चुका है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इस करेक्शन के ये एक इम्पल्स था, इसका अब इस इम्पल्स का फिर से करेक्शन चालू हो गया था। अब यहाँ पे दो केसेस पॉसिबिलिटी है, एक तो है बुलिश और एक है माइल्ड बुलिश करके रिवर्स हो जाएगा। अब वो हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर आप इसको इम्पल्स पकड़ लेते हैं तो यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी है कि ये ए वेव है, ये इस करेक्शन की बी वेव है और जो आपको ये आज मिली वो सी वेव है। इस जैसे ही ये स्ट्रक्चर पूरा हो जाएगा उसके बाद आपको एक बार इस पॉइंट के नीचे फिर से ये प्राइस आ सकती है। तो ये तब होगा जब अगर समझ लीजिए ये करेक्शन करके यहाँ पे करेक्शन करके फिर से एक बार इस पॉइंट के नीचे आता है। अगर ऐसा आता है तो आपको फिर से यहाँ पे बाई ही ढूंढना है, क्योंकि ये ओवरऑल एक करेक्शन है और मेजर इंपल्स अभी भी अप ही लग रहा है। तो ये हमारा एक सिनेरियो है। इस इस केस में ये जो करेक्शन होगी ये एक, या तो ये रनिंग फ्लैट बनेगी या ये एक्सपेंडिंग फ्लैट भी बन सकती है। बट एज ऑफ नाउ ये कल डिसाइड होगा कि कल आगे क्या होगा, बट ओवरऑल ये एक सिनेरियो हमारे पास पॉसिबल है। अब दूसरे सिनेरियो की बात कर लेते हैं। दूसरा सिनेरियो ये है कि हमारा ये जो इम्पल्स है, फिर से मैं इसको एक बार, जो हमारा ये इम्पल्स है इसके लिए ये मूव, क्योंकि प्राइस इसके नीचे एक बार आ चुकी है, तो ये इम्पल्स हो और फिर हमें यहाँ पे नेक्स्ट इम्पल्स मिले जो इस पॉइंट को भी क्लियर कर ले। बट अगर समझ लीजिए ये वो इम्पल्स है जो यहाँ तक जाने वाला है, तो इसके लिए हम क्या देखेंगे हम ऐसा प्राइस में, तो वो डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ पे हमने ऑल दो अपसाइड एंटिसिपेट किया था, बट वो करेक्टिव अपसाइड भी हो सकता था और इम्पल्सिव। हमने ये दोनों केस रखे थे आपके सामने। क्योंकि हम अपसाइड क्यों रख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पॉइंट के नीचे प्राइस तो चला गया है, लेकिन आप मैकडी में देखोगे तो अभी भी एक डाइवर्जेंस है। हमने ये पहले भी बताया है, जब भी मैकडी में डाइवर्जेंस होता है तो नेक्स्ट वेव अपसाइड की ही होती है, वो करेक्टिव भी हो सकती है और इम्पल्सिव भी हो सकती है। अब यहाँ पे अगर आप एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं ये ट्रेंड लाइन ऊपर गया लेकिन यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया। अब यहाँ पे क्या होना चाहिए हम जिस, क्योंकि अगर इसको इतना ऊपर जाना है तो उसको थोड़ा यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऐसी मूव आएगी, उसके बाद आपको इस एरिया में एक ऐसा करेक्शन यहाँ मिलेगा जिसको हम रिट्रेसमेंट या ब्रेकआउट रिटेस्ट बोलते हैं, या इसमें यहाँ पे एक करेक्टिव स्ट्रक्चर मिलेगा। अगर आप कल देखते हैं यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग कैंडल बन के ऐसा कुछ स्ट्रक्चर बन जाता है तो आप इसमें समझ जाना और अपसाइड आएगा और तब ये अपसाइड का पोटेंशियल और रखेगा। अगर यहाँ पे दूसरा सिनेरियो है जो कि ये प्राइस रिवर्स होके फिर से इस पॉइंट के नीचे आएगा, उस केस में क्या होगा हम उसको बात कर लेते हैं, पाँच मिनट के चार्ट में आ जाते हैं। तो यहाँ पे अभी तक क्या हुआ है, यहाँ पे देखिए आप एक स्ट्रॉन्ग मूव आया तो यहाँ पे भी आपको बाई अपॉर्चुनिटी मिली थी, क्योंकि ये रिट्रेसमेंट जो हम बोल रहे थे करेक्टिव रिट्रेसमेंट भी आ सकता है, लेकिन उसमें भी आपको बाई अपॉर्चुनिटी मिली थी। हमने पहले भी आपको बात की है, जैसे ब्रेकआउट आता है तब बाई नहीं करना चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए एक करेक्टिव स्ट्रक्चर मिला और ये हमारा बाई यहाँ पे एक्टिवेट हो गया था और यहाँ पे फिर से एक नया अपमूव आया। ओवरऑल आप देखिए यहाँ पे inverse head and shoulders breakout आया था इस स्टॉक में, और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस रेंज का टारगेट आपको मिल गया। अब यहाँ पे एक शार्प रिवर्सल आया है, बट ओवरऑल प्राइस अभी भी यहाँ से एक बार अप मूव जाके इस पॉइंट को भी ब्रेक कर सकती है। तो उस केस में हम देखेंगे कि इसके आगे क्या होता है। अगर समझ लीजिए यहाँ पे कल क्या होता है कि प्राइस एक बार, अब यहाँ पे अगर हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं तो अभी भी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं किया है प्राइस ने। तो यहाँ पे अगर समझ लीजिए ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं होती और एक बार फिर से प्राइस इस पॉइंट के ऊपर चली जाती है, तो ये आप देख सकते हैं एक तरह का one two three four five करके एक पैटर्न बन जाएगा। और उसके बाद आपको क्या देखना है, अगर ये पॉइंट इसके ऊपर निकल जाता है तो ये पॉइंट अगर ब्रेक नहीं होता और आपका करेक्शन इसी पॉइंट के ऊपर रह जाता है तो आप और अपसाइड इसमें एक्सपेक्ट कर पाएंगे। अगर समझ लीजिए यहाँ पे ये पॉइंट या तो यहीं से ब्रेक हो जाए और नीचे चला जाए, या ये ऊपर जाने के बाद एकदम शार्प वे में ये निकल जाए, तो आप समझ जाना ये प्राइस एक बार फिर से नीचे आ रही है। तो ओवरऑल आपको ऐसे स्टडी करना पड़ेगा इसको रेगुलरली। बट हम ओवरऑल इसमें बता चुके हैं कि ये करेक्टिव स्ट्रक्चर करेक्शन में है ओवरऑल, और यहाँ पे आपको थोड़ा मतलब इसको ट्रेड करना काफी चैलेंजिंग रह सकता है क्योंकि करेक्शन में आपको ओवरऑल स्ट्रक्चर की पता होनी चाहिए और रेंज बाउंड स्ट्रक्चर ही रहता है। जैसे यहाँ पे अपर एंड की रेंज ये है, लोअर एंड की रेंज यहाँ है, और इसमें आपको रेंज का पता होना चाहिए करेक्शन में कि कहाँ पे हमें बाय और कहाँ पे हमें सेल करना है। और ओवरऑल कहते हैं कि जब भी रेंजिंग मार्केट होता है, तो जैसे ही आपको लगा कि बाय करना है तो आपको सेल करना चाहिए और जैसे ही आपको सेल लगे तो बाय करना चाहिए। ये हमें पता है रेंजिंग मार्केट की यही डेफिनेशन होती है। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं हम वेव एनालिसिस कैसे हर वेव को पता करके आगे का ट्रेड करते हैं। ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और कोई डाउट है तो आप इसे कमेंट डाल सकते हैं। Thank you and have a nice day.